हेलो बच्चों, welcome to Vidyamandir classes. बच्चे मैं आपके twenty twenty five twenty twenty five का लाइव क्विज नंबर फोर का सॉल्यूशन लेकर के आया हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आपने इसको अटेम्प्ट करा होगा एंड uh, जो भी स्टेपुलेटेड टाइम था, जो भी इसके लिए टाइम आपको दिया गया था, हम कोशिश करेंगे कि उसी टाइम के अंदर इसको सॉल्व करें। ठीक है, टोटल दस क्वेश्चंस हैं और जो भी टाइम मिला था वो आप एक बार देख लीजिएगा। ठीक है, चलिए तो सबसे पहला क्वेश्चन है बेटे आपका कि इसमें दे रखा है कि एक बैटरी है जिसका इंटरनल रेजिस्टेंस आपको फोर ओम दे रखा है, ठीक है, और इसको एक रियोस्टेट से कनेक्ट किया गया है। रियोस्टेट आपको पता होगा कि एक रेजिस्टेंस होता है बेसिकली जिसका मैग्नीट्यूड वेरी कर सकता है। This is the resistance जिसका मैग्नीट्यूड वेरी कर सकता है with the help of this pointer. ठीक है, बोला ये है कि उसका जो मैग्नीट्यूड है रेजिस्टेंस का वो वन से टेन ओम तक वेरी कर सकता है और ये बोला है कि वो इनिशियली एक ओम पे सेट किया हुआ था, यानी कि आप ध्यान से समझिए कि ये जो पार्ट दे रखा था आपका, अगर आप देख पा रहे हैं ये, तो ये जो आपका पॉइंटर है, ये पॉइंटर एक्चुअली में ये एक ओम पे सेट किया हुआ है। ठीक है, फर्दर बोला है कि अब इस रेजिस्टेंस को एक्चुअली इसने बढ़ा करके एक ओम से दस ओम कर दिया है। ठीक है, तो फिर बोला है कि जो पावर रियोस्टेट में डिसिपेट होने वाला है वो पावर के साथ क्या होगा, बढ़ेगा, घटेगा या फिर बढ़ने के बाद घटेगा, ऐसी बातें इसमें कर रखा है। चलिए आगे बात करते हैं, एक बार देख लेते हैं क्या है इसमें। तो इसमें <clears throat> हमें देखना है बेटा कि पावर होता क्या है। पावर एक्चुअली में होता है I square R, I square R, और ये आर क्या है, इस सर्किट का रेजिस्टेंस। अब इस सर्किट का रेजिस्टेंस क्या होगा, एक तो रियोस्टेट का रेजिस्टेंस और दूसरा ये बैटरी का इंटरनल रेजिस्टेंस। ठीक है, तो इनिशियली जो था, आप ध्यान से समझिए कि पावर जो होगा बेटा, जो ये पावर होगा यहाँ पे, वो क्या होगा आपका, जो ये बैटरी का पोटेंशियल है, मान लीजिए बैटरी का पोटेंशियल आपका दे रखा है V, तो V square upon resistance of rheostat plus resistance of battery. This is, हमें पता है, हमने इसको क्लास में जरूर सॉल्व करा होगा कि किसी भी सर्किट में पावर मैक्सिमम तब होता है जब, for maximum power, power maximum तब होता है जब इंटरनल रेजिस्टेंस एक्सटर्नल रेजिस्टेंस के इक्वल हो जाए। जब इंटरनल रेजिस्टेंस, जब बैटरी का इंटरनल रेजिस्टेंस एक्सटर्नल रेजिस्टेंस के इक्वल हो जाए। ठीक है, मतलब ये हुआ कि रियोस्टेट में मैक्सिमम पावर कंजम्पशन तब होगा जब रियोस्टेट चार ओम पे, फोर ओम पे पॉइंटेड होगा। ठीक है, यानी कि मैक्सिमम पावर तब होगा जब रियोस्टेट कितना यूज कर रहा होगा, रियोस्टेट का हम फोर ओम यूज कर रहे होंगे। यानी कि सिंपल सी बात है, पावर हम अगर देखें तो इनिशियली कुछ ऐसा होगा, ये होगा जब आपका R is equal to small r हो जाएगा। तो बैटरी के इंटरनल रेजिस्टेंस के से अगर कम है आपका रियोस्टेट का रेजिस्टेंस तो उसमें भी उस समय भी आपका पावर कंजम्पशन कम होगा, और जब ये आर का वैल्यू आपके इंटरनल रेजिस्टेंस से ज्यादा है तब भी पावर कंजम्पशन कम होगा, यानी कि मैक्सिमम होगा। अब आप देख रहे हो इनिशियली क्या है, इंक्रीज होगा एंड देन डिक्रीज होगा। इनिशियली क्या होगा, इंक्रीज होगा एंड देन डिक्रीज होगा। ठीक है, तो क्या बोला है, power consumption first increases and then decreases. ठीक है, उम्मीद करता हूं समझ आया होगा। बेसिक सर्किट का सवाल था इसमें, आगे बढ़ा जाए। दूसरा सवाल क्या है हमारा, दूसरा सवाल है बच्चे कि in the circuit the power dissipated in two twenty ohm resistor. ये जो 20 ओम का रेजिस्टर है इसमें आपको पावर कंजम्पशन दे रखा है 40 वाट का। ठीक है, पूछा है कि पावर डिसिपेशन एक्चुअली में 2 ओम के रेजिस्टर में कितना होगा, ये आपसे पूछा है। तो एक काम कर लेते हैं ना कि हमें पता है कि जो ये 20 ओम है, ये 20 ओम एक्चुअली में इस 2 और 8 के साथ पैरेलल में है। ठीक है, तो अगर 20 ओम के अक्रॉस मुझे पोटेंशियल ड्रॉप नहीं बल्कि पावर दे रखा है, 20 ओम में जो पावर का डिसिपेशन हो रहा है ये हमें दे रखा है, तो क्या मैं पोटेंशियल ड्रॉप निकाल सकता हूं? हाँ बिल्कुल निकाल सकता हूं। इसमें जो पावर कंजम्पशन होगा क्या होगा बेटा, power consumption is equal to V square upon R, V square upon R, यानी कि ये दे रखा है आपका 40 watt, 40 watt is equal to V square upon R is 20। तो यहां से जो आपका आर वी आ जाता है बेटे, वो वी क्या आ जाता है, वी आ जाता है आपका, अ, अंडर रूट ऑफ 800, यानी कि 20 root two volt. This is the potential drop across this 20 ohm resistor. अब आप कह सकते हो कि जो इस 20 ओम रेजिस्टर के अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप है वही पोटेंशियल ड्रॉप इस 2 एंड 8 को मिला करके जो आपका इक्विवेलेंट आएगा वो हो जाएगा। इसका मतलब अगर मैं सर्किट को थोड़ा सिंप्लीफाई करूं तो यहाँ पे कुछ ऐसा बनेगा, ये आपका हो गया 10 ओम और ये हो गया आपका 20 ओम, और इन दोनों पॉइंट के अक्रॉस जो पोटेंशियल ड्रॉप है बच्चे वो कितना है, वो हम यहाँ से कह सकते हैं कि यहाँ पे ये लगा हुआ है कितना, ये लगा हुआ है 20 रूट टू वोल्ट, ये अब लगा हुआ है। इसका मतलब ये हुआ कि इस 10 ओम के अक्रॉस भी पोटेंशियल ड्रॉप यही 20 रूट टू होगा। इट मीन्स कि इसमें जो करंट जाने वाला है, मान लीजिए कि करंट आए है तो आई कितना होगा, 20 root two upon ten, twenty root two upon ten, यानी कि I is equal to, I is equal to 20 root two upon ten, तो ये आ जाएगा आपका two root two ampere, two root two ampere.
Two root two ampere current आ गया टू ओम में। जब हमें करंट पता चल गया तो क्या मैं कह सकता हूं, so power consumption, power consumption और you can say power dissipation in two ohm resistor is equal to I square R into two, यानी कि आई हो गया आपका, ये आई स्क्वायर हो गया बेटा एट इंटू टू यानी कि सिक्सटीन वॉट। ठीक है, यानी कि जो टू ओम में आपका पावर कंजम्पशन आएगा वो कितना आ जाएगा, सिक्सटीन वॉट। आगे चला जाए, अगला नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है आपको दे रखा है बेटा कि एक मीटर ब्रिज है और मीटर ब्रिज का लेंथ यहाँ पे नॉर्मली क्या होता है कि मीटर ब्रिज का लेंथ आपको हंड्रेड सेंटीमीटर दिया होता है, लेकिन इस जगह पे आपको मीटर ब्रिज हंड्रेड नहीं बल्कि वन ट्वेंटी सेंटीमीटर दे रखा है, यानी कि ये मॉडिफाइड मीटर ब्रिज है। ठीक है, और ये बोल रखा है कि जो बैलेंसिंग पॉइंट है, ए से बैलेंसिंग पॉइंट का डिस्टेंस थर्टी सेंटीमीटर है, तो रिमेनिंग क्या हो जाएगा, नाइंटी हो जाएगा। ठीक है, और अगर ये बैलेंसिंग पॉइंट है तो हमें पता है कि बैलेंस्ड कंडीशन में हमें पता है कि ये six upon A D and R upon A B होने वाला है। Six upon A D is equal to R upon D B. ठीक है, अब यहां पे मुझे लेंथ मुझे पहले से पता है बेटा कि सिक्स लेंथ कितना, थर्टी कितना ये है, ए डी कितना है, थर्टी दे रखा है, और आर हमें निकालना है, और डी बी कितना हो जाएगा, वन ट्वेंटी माइनस थर्टी। सो इसको अगर मैं आप सिंप्लीफाई करूं तो आर कितना आ जाएगा, आर will be, ये आपका आ जाएगा वन बाई फाइव और ये आ जाएगा नाइन्टी, यानी कि ninety upon five, it means eighteen ohm आ जाएगा। जो आर है बच्चे वो कितना आ जाएगा, eighteen ohm. So this is a. ठीक है, आगे बढ़ा जाए। नेक्स्ट क्या है, ये गैल्वेनोमीटर का सवाल है। ठीक है, गैल्वेनोमीटर का जो कॉइल रेजिस्टेंस है दे रखा है बेटा ट्वेंटी है और बोला है कि इसका जो फुल स्केल डिफ्लेक्शन है वो टू मिली एम्पियर है। ठीक है, एंड इससे हमें बीस वोल्ट का पोटेंशियल मेजर करना है, मतलब इसको वोल्ट मीटर में कन्वर्ट करना है। एक गैल्वेनोमीटर के वोल्ट मीटर में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, एक बड़ा सा रेजिस्टेंस हम उसके सीरीज में ऐड करते हैं, यानी कि G प्लस आर इंटू जो हमारा करंट का इसका जो, अ, डिफ्लेक्शन, मैक्सिमम डिफ्लेक्शन था टू इंटू टेन पे power minus three, it should be equal to जो मैक्सिमम पोटेंशियल मुझे चाहिए। ठीक है, ये होना चाहिए, यानी कि यहां से मुझे क्या निकलता हुआ दिख रहा है, G प्लस आर, G तो दे रखा है, G हमें दे रखा है, तो G हो गया twenty plus R is equal to is equal to how much, this is ten thousand, ten thousand. तो यहाँ से जो आर निकल के आता है वो क्या निकल के आता है, R is equal to nine nine eight zero ohm. यानी कि कौन सा आंसर होगा सही हमारा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, कि जो हमारा रेजिस्टेंस है जो हमें ऐड करना है सीरीज में वो कितना होगा बच्चे, वो 9.98 किलो ओम। अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल क्या है, अब बोला है कि एक सेल है जिसका ईएमएफ ई दे रखा है, उसको एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस आर से कनेक्ट किया गया है, ठीक है, और potential difference across the cell है वो है क्या बच्चे, वो वी दे रखा है। यानी कि अगर इसका मैं सर्क-, इसका सर्किट डायग्राम बनाऊं तो क्या बन जाएगा, समथिंग लाइक दिस। ये कुछ है, मान लेता हूं कि इसका इंटरनल रेजिस्टेंस स्मॉल आर है, ये स्मॉल आर हो गया, ये कैपिटल आर हो गया, और ये आपको ई एम एफ ई दे रखा है, ठीक है। बट बोला ये है कि इस सेल के अक्रॉस जो पोटेंशियल ड्रॉप है, मान लीजिए कि इससे करंट आई फ्लो हो रहा है बैटरी से, किसमें, रेजिस्टेंस आर में, तो potential drop across cell, across cell कितना हो जाएगा, E minus I R, E minus, E minus I R, sorry small R, small R, ठीक है। तो अब हमें यहाँ पे आपको आई निकालना होगा, और ये पोटेंशियल ड्रॉप आपको दे रखा है कि V है, क्या है, V है, तो V is equal to E minus, अब ये I कितना है, थोड़ा I निकाल लिया जाए तो I कितना हो जाएगा बच्चे, I हो जाएगा आपका E upon capital R plus small r, capital R plus small r, ठीक है। अब ये यहाँ पे ला करके यहाँ पे पुट कर दीजिए, जब आप यहाँ पे ला कर इसको पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा, E into R upon capital R plus R, ठीक है। अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करें तो सिंप्लीफाई करके क्या मिलेगा, E R upon R plus R is equal to E minus V, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करने की कोशिश अगर हम करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, देखो ध्यान से, हमें मिलेगा E R is equal to E minus V into R plus R.
क्या मिल जाएगा, E माइनस वी, अरे E minus V into R plus R. अब इसको सिंप्लीफाई करें तो सिंप्लीफाई करके अपने को क्या मिल जाता है, हमसे पूछा क्या है, हमसे पूछा है इंटरनल रेजिस्टेंस स्मॉल आर पूछा है, तो स्मॉल आर क्या आ जाएगा बच्चे, स्मॉल आर वाले टर्म को एक तरफ लेके आया जाए तो आ जाएगा E and minus V, sorry E plus, हाँ ई माइनस वी है ना, ई आर। चलो अगले पेज पे इसको लेके चलते हैं, यहाँ पे जगह कम पड़ गया थोड़ा, तो अगले पेज पे हमारा क्या आ जाएगा देख लें इसको थोड़ा सा। हमारा था रिलेशन यहाँ पे E R, E R is equal to, इधर है हमारा वी, वी माइनस ई, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया इसमें, इसको इसमें थोड़ा कैलकुलेशन एरर हो गया, थोड़ा इसको ठीक कर लेते हैं एक बार। यहाँ पे हमने गड़बड़ कर दिया, ये वाला पार्ट पूरा गड़बड़ हो गया, इसको थोड़ा करेक्ट कर लेते हैं, है ना, क्योंकि फिर उसकी वजह से साइन यहाँ पे गड़बड़ आ जाएगा। क्या आ जाता है बेटा, यहाँ पे आ जाता, ठीक ही तो था, E R upon R plus R is equal to E minus V, ठीक है, तो ये आ जाता है E small R is equal to E minus V, E minus V into capital R minus small R, ठीक है जी। अब ये अगर आप एक तरफ लेके आएंगे तो आपको स्मॉल आर मिल जाता है E minus V upon V into R, ये मिल जाता है। तो ये क्या हो गया आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ा जाए, अगला पार्ट क्या है, अगला सवाल क्या है। अगला सवाल है, बोला है कि एक बैटरी है जिसका इंटरनल रेजिस्टेंस फोर ओम दे रखा है और उसको कनेक्ट किया गया है सर्किट में कुछ इस तरीके से, ठीक है। Find the value of such, अच्छा हाँ ठीक है, क्या पूछा हमसे, find the value of R such that power in the circuit is maximum. बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट होता है कि सर्किट में पावर मैक्सिमम तब होगा जब बैटरी के इंटरनल रेजिस्टेंस एक्सटर्नल रेजिस्टेंस के बराबर हो जाए। फॉर मैक्सिमम पावर हमें पता है, for maximum power R internal is equal to R external, ये होता है, ये हमने क्लास में प्रूफ करा। तो अब यहाँ पे थोड़ा ध्यान से देखना पड़ेगा कि आखिर इस सर्किट का आर क्या है। इंटरनल रेजिस्टेंस तो यहाँ पे स्मॉल are दे रखा है, सर्किट का आर क्या है। सर्किट का आर अगर ध्यान से देखें बेटा तो क्या ये दिख रहा है, इसको अगर सिंप्लीफाई करके मैं सर्किट बनाऊं थोड़ा सा तो क्या ये कुछ ऐसा दिखेगा, ये बन जाएगा आपका आर, ये बन जाएगा आपका टू आर, ये आर और आर ये सीरीज में है तो इसको टू आर कर दिया। यहाँ पे ये आर और आर सीरीज में है तो ये हो गया टू आर, और ये है फोर are और ये आर दे रखा है, और यहाँ पे आपने जो बैटरी कनेक्ट कर रखा है ऐसा कुछ। अब आप अगर ध्यान से देखोगे तो ये सर्किट आपको, ये सर्किट आपको बैलेंस्ड व्हीट स्टोन दिखेगा, ठीक है। ये सर्किट आपको बैलेंस्ड व्हीट स्टोन वाला कंडीशन दिखेगा, दिख रहा है R upon two R is equal to two R upon four R, ठीक है। यानी कि इसका कोई भी काम नहीं है, जो बीच वाला है ये काम खत्म हो गया, इसका शॉर्ट सर्किट मतलब बेसिकली शॉर्ट सर्किट हो गया। जब व्हीट स्टोन का बैलेंस्ड कंडीशन आता है तो ये शॉर्ट सर्किट होता है बीच वाला, तो खत्म हो गया ये। तो हमारे पास बचा क्या, आर और two R three R and two R और फोर are six are, यानी कि हमारा जो सिंप्लीफाइड सर्किट बनेगा आगे वो कैसा बनेगा, वो हमारा बन जाएगा बच्चे ऐसा कुछ, ठीक है, ऐसा कुछ बन जाएगा, ऐसा बन जाएगा। ये हो गया आपका R two R two R and four R. तो ये R R two R series में है, टू आर और फोर आर सीरीज में है, तो आर और टू आर का कॉम्बिनेशन और टू आर और फोर आर का कॉम्बिनेशन ये दोनों आपस में किसमें है, पैरेलल में, यानी कि R two R three R और टू आर और फोर are six are, three और सिक्स। तो इसको फिर से एक बार और सिंप्लीफाई करें तो ऐसा कुछ दिखेगा, यानी कि ये हो गया थ्री are और ये हो गया सिक्स are. तो इसका जो इक्विवेलेंट है वो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका three R into six R upon three R plus six R, यानी कि कितना आ जाएगा ये टू आर आ जाएगा, ठीक है। मतलब जो आर इक्विवेलेंट आ गया वो कितना आ गया बेटा, आर इक्विवेलेंट आपका आ गया टू आर, ठीक है। हमें पता है कि मैक्सिमम पावर के लिए जो आर इक्विवेलेंट होना चाहिए वो स्मॉल are के इक्वल होना चाहिए, यानी कि two R is equal to small R, so R कितना होना चाहिए, स्मॉल आर बाई टू। और आपको यहाँ पे दे रखा है स्मॉल are आपको दे रखा है, स्मॉल are कितना दे रखा है बेटा? स्मॉल are दे रखा है फोर ओम, तो इस फोर ओम को यहाँ पे यूज करा जाए तो कितना आ जाएगा? टू ओम। सो हमारा जो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है वो कितने के इक्वल होगा? टू ओम के इक्वल होगा। ठीक है, आगे बढ़ा जाए। अगला सवाल क्या है? अब यहाँ पे बोला है कि तीन आइडेंटिकल रेजिस्टेंस है जिसको अलग-अलग तरीके से अरेंज किया गया है। फिर पूछा है कि पावर डिसिपेशन का इंक्रीजिंग ऑर्डर में जो रिलेशन आएगा वो आपसे पूछा है। ठीक है, तो हमें पता है आई सब में सेम दे रखा है, तो हमें पता है जो पावर होता है सर्किट में बच्चे वो क्या होता है? आई स्क्वायर आर. सब में करंट सेम है, तो अगर मैं सबका आर इक्विवेलेंट निकाल दूं तो मेरा काम बन जाएगा। तो आर वन कितना आ जाएगा बच्चे? आर वन आप ध्यान से अगर देखोगे तो पहले वाले सर्किट में, पहले वाले सर्किट में आर इक्विवेलेंट वन, तीनों के तीनों रेजिस्टेंस क्या है? सीरीज में। ये तीनों के तीनों किसमें है? सीरीज में है। तो कितना आ जाएगा? थ्री आर आ जाएगा। आर इक्विवेलेंट टू अगर दूसरे वाले सर्किट में देखा जाए तो कितना हो जाएगा? दूसरे वाले सर्किट में है ये टू are आपके सीरीज में है और ये आर इसके साथ पैरेलल में है, यानी कि two R into R upon three R, यानी कि टू आर बाई थ्री। तो दूसरा वाला कितना आ गया बच्चे? टू आर बाई थ्री। और तीसरा वाला इसी के तरीके से कितना आ जाएगा? आर इक्विवेलेंट थ्री। देखा जाए तीसरा वाला दिख रहा है कि ये दोनों पैरेलल में है और ये सीरीज में है, तो पैरेलल में आर बाई टू हो गया और ये आर हो गया, तो यानी कि R by two plus R, यानी कि थ्री आर बाई टू। फिर चौथे की बात करते हैं, आर इक्विवेलेंट फोर, फोर कितना आ जाएगा? फोर में तीनों दिख रहा है आपको पैरेलल में, यानी कि आर बाई थ्री हो गया। मतलब सीधा सीधा हमें पता है कि जो रेजिस्टेंस का ऑर्डर होगा वही पावर डिसिपेशन का या पावर कंजम्पशन का ऑर्डर होगा। ठीक है, तो हम यहाँ पे देख पा रहे हैं कि सबसे ज्यादा रेजिस्टेंस तो पहले वाले में है, उसके बाद तीसरे वाले में है, उसके बाद दूसरे वाले में, उसके बाद फोर्थ वाले में, यानी कि जो पावर कंजम्पशन का ऑर्डर होगा बेटा तो सबसे ज्यादा तो होने वाला है किसमें? फर्स्ट में। उससे कम किसमें है? उससे कम है आपका तीसरे में। मतलब मैं अगर इसको ऑर्डर लिखूं तो ऑर्डर ऐसा हो जाएगा, मैं कह सकता हूं कि जो पावर का ऑर्डर होगा P is directly proportional to R equivalent, यहाँ पे दिख रहा है जब सब में करंट यहाँ पे है, तो इसका मतलब यह है कि जो आर का ऑर्डर होगा वही ऑर्डर होगा पावर कंजम्पशन का, यानी कि हम कह सकते हैं कि पहले वाले में सबसे ज्यादा होगा, ठीक है, और उसके बाद फिर किस में बेटा, उसके बाद है तीसरे वाले में, उसके बाद किस में है, उसके बाद है आपका दूसरे वाले में, उसके बाद है आपका फोर्थ वाले में। अब इस ऑर्डर को आपको उल्टा करके लिखना है, ठीक है ना। ये तो हो गया आपका डिक्रीजिंग ऑर्डर। हमारा आंसर क्या होगा, हमारा आंसर होगा कि फोर two three one like this. तो हमारा हो गया ए ऑप्शन, ठीक है ना, फोर टू थ्री वन, ठीक है। आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट में बोला है कि when a heater is connected to a supply of voltage V, अगर एक V voltage के सप्लाई से एक हीटर को कनेक्ट करा जा रहा है तो वो पावर P वहां पे कंज्यूम कर रहा है। नाउ अब बोला है कि उसका जो हीटर का जो फिलामेंट था उसको खींच दिया गया, उसको इलोंगेट कर दिया गया। जब उसको इलोंगेट कर दिया गया तो बोला है, ध्यान से सुनना, यहाँ पे, यहाँ पे बोला है थिकनेस, एरिया की बात नहीं करा, यहाँ पे किसकी बात करा है, थिकनेस की बात करा है। यानी कि थिकनेस क्या हो गया, हाफ हो गया। जब थिकनेस हाफ हो गया इसका मतलब है रेडियस हाफ हो गया होगा, ठीक है। हमें पता है कि जो वॉल्यूम है, वॉल्यूम क्या होता है, area into length, area into length. और हमें पता है कि मान लो अगर यही हमारा वायर है तो इसका वॉल्यूम कभी चेंज नहीं होगा, चाहे आप कितना भी इसको खींच दो, ठीक है ना। इसका मतलब ये हुआ कि फाइनली जैसे मान लीजिए कि आपका इनिशियली ऐसा था, इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ए था और लेंथ था एल, बट फाइनली क्या किया आपने, फाइनली आपने इसको खींच करके लंबा कर दिया, एकदम ऐसे पतला सा ऐसे लंबा हो गया ये, ठीक है। तो मैं मान लेता हूं कि इसका एरिया हो गया ए डैश और लेंथ हो गया एल डैश, लेंथ क्या हो गया एल डैश, ठीक है। तो हमें पता है कि बाय वॉल्यूम कंजर्वेशन मैं कह सकता हूं भैया कि A into L is equal to A dash into L dash. अब मैंने मान लिया सर्कुलर है तो pi r square into L is equal to, ये आर क्या है, ये रेडियस मान ले रहा हूं मैं, ये आर क्या है, चलिए स्मॉल are लिख देता हूं ताकि कोई कंफ्यूजन ना रह जाए आपको, ठीक है। Pi r square into L is equal to pi r dash का स्क्वायर इंटू एल डैश। और आर डैश कितना बोला है, आर डैश बोला है कि हाफ हो जा रहा है, आर डैश क्या हो जा रहा है, हाफ हो जा रहा है, तो हाफ कर दीजिए, तो pi r square L is equal to pi r square by four into L dash. तो यहां से बच्चे जो एल डैश आ जाता है वो एल डैश कितना आता है, एल डैश आ जाता है फोर टाइम्स ऑफ एल। तो ये आ गया हमारा नया वाला लेंथ, ठीक है। अब अगर ये नया वाला लेंथ आ गया तो हमें पता है रेजिस्टेंस क्या होता है बच्चे, R is equal to rho L upon A, rho L upon, rho L upon A, ठीक है। और अगर मैं एरिया को थोड़ा सा रेडियस के टर्म में लिखूं तो पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो ये आर इनिशियल था। नाउ अब फाइनल are क्या होगा, ये था इनिशियल वाला, फाइनल क्या है आर डैश, ये मान लीजिए आप, तो आर डैश क्या होगा ये देख लेते हैं एक बार।
R dash is equal to rho. Resistivity तो वही रहेगा क्योंकि मटेरियल वही है तो रेजिस्टिविटी वही रहेगा, ठीक है। तो जब रेजिस्टिविटी वही रहेगा तो आपका लेंथ चेंज हो गया, लेंथ आपका हो गया था, अ, एल बाई फोर नहीं बल्कि फोर एल, क्या हो गया था four L, rho into four L divide upon pi into R square by four. So basically कितना हो जा रहा है ये, ये हो जा रहा है sixteen rho L upon pi R square. इसका सीधा सा मतलब है कि जो रेजिस्टेंस हो गया सिक्सटीन आर हो गया, इनिशियल के सिक्सटीन टाइम हो गया। जब इनिशियल के सिक्सटीन टाइम हो गया तो जो पी डैश होगा, पी डैश क्या हो जाएगा बेटा, पी डैश हो जाएगा, ऑब्वियस सी बात है, ध्यान से देखिए मैंने आपको बोला था, अच्छा यहाँ नहीं बताया था, मैंने आपको बताया था पावर होता क्या है, पावर होता है, एक मिनट, पावर होता है वी स्क्वायर बाई आर। और यहाँ पे बोला है कि आप ध्यान से देखो कि बैटरी वही है, if it is connected to the same supply, battery change नहीं कर रहा है, बैटरी यहाँ पे वही, जब बैटरी यहाँ पे वही है इसका मतलब है कि वी सेम है। सो पी डैश कितना होगा, P dash is equal to V square upon R dash, V square upon R dash. तो वी स्क्वायर और आर हो चुका है सिक्सटीन, तो यानी कि क्या आ गया ये पी इनिशियल अपॉन सिक्सटीन। जो इनिशियल का था, इनिशियल के sixteen, one upon sixteen times हो जाएगा, यानी कि डी ऑप्शन करेक्ट हो गया। ठीक है, अगले सवाल पे चले। अगला सवाल क्या है, इसमें एक्चुअली आपको जो घरों में आप बिजली, आप जो पावर यूज करते हो उसमें जो आपका मीटर रीडिंग आता है, उसमें आप जो बिल भरते हो उससे रिलेटेड सवाल है। ठीक है, बोला है बेटा कि इन हाउस होल्ड डेली यूजेज आपको अलग अलग अप्लायंसेस के बारे में दे रखा है। प्रोबेबली यहाँ पे गलती से मीटर हो गया, ये पहले शायद मोटर था, ठीक है, कोई बात नहीं। तो हमें क्या बोला है कि एक यूनिट का जो कॉस्ट है वो दस रुपया है। यहाँ पे एक चीज बताया है कि एक यूनिट जो कमर्शियल यूनिट होता है बेटा वो वन किलो वाट आवर के इक्वल होता है। ठीक है, वन कमर्शियल यूनिट जो होता है एक किलो, वन किलो वाट आवर के इक्वल होता है। ठीक है, तो हमें टोटल किलो वाट आवर निकालना है, उसको टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे, अपना काम बन जाएगा। तो इसी के सामने ध्यान से देखते हैं कि ये for one day, for one day की बात करते हैं, ठीक है, उसके बाद थर्टी डे की कर देंगे। तो वन डे कितना हो जाएगा, फोर फैन है और हंड्रेड वाट का, यानी कि four hundred into ten, four hundred into ten कितना हो जाएगा, four thousand, four thousand kilo watt hour. ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका five into twenty, hundred into six, यानी कि सिक्स हंड्रेड। अब इसको मैं सिक्स हंड्रेड तो नहीं लिखूं, इसको मैं लिख देता हूँ, चाहिए फोर हंड्रेड किलो वाट नहीं, सॉरी फोर थाउजेंड वाट आवर। ठीक है, अब इसको अगर लिखा जाए तो ये क्या हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा आपका सिक्स हंड्रेड वाट आवर।
ये क्या हो जाएगा, ये आपको दे रखा है दो ट्यूब लाइट्स है जो कि 50 वाट का है, 50 इंटू टू हंड्रेड हो गया और ये चार घंटे के लिए चलता है, यानी कि 400 वाट आवर हो गया। कितना हो गया ये, 400 वाट आवर। ठीक है, अब अगर मैं मोटर की बात करता हूँ तो मोटर आपका दे रखा है 1500 वाट का है, एक है जो दो घंटे के लिए चलता है, तो ये हो गया आपका 3000 वाट आवर। और फाइनली एक एसी जो है वो आपका 1000 वाट का है, वो सात घंटे के लिए चलता है, तो ये हो गया आपका 7000 वाट आवर। तो ये तो हो गया आपका वन डे के लिए। किसके लिए हो गया, वन डे के लिए। तो वन डे में आपने टोटल कितने यूज किया, 4000 और ये एक पाँच और तीन आठ और सात पंद्रह, टोटल 15,000 जो वन डे का कंजम्पशन है। Consumption for one day, consumption in one day, one day कितना आ रहा है, वन डे में आ रहा है आपका 15,000 वाट आवर, यानी कि 15 किलो वाट आवर। ठीक है बेटा, अब आपसे 30 डे का पूछा है, कितने डे का पूछा है, 30 डेज के लिए पूछा है कि 30 डेज में बिल कितना आएगा। तो फॉर 30 डेज, 30 डेज के लिए कितना हो जाएगा, फॉर 30 डेज 15 इंटू थर्टी, 15 इंटू 30 यानी कि 450 kilo watt hour, 450 kilo watt hour. अब ये तो आ गया टोटल पावर कंजम्पशन या टोटल एनर्जी कंजम्पशन जिसको बोल सकते हैं। तो टोटल कॉस्ट कितना हो जाएगा, total cost is equal to जो आपको एनर्जी यूज हो रहा है और जो पर यूनिट एनर्जी आपका यूज है 450 इंटू टेन यानी कि 4500 रुपीज। ठीक है, यानी कि आपका जो आंसर होने वाले बच्चे क्या होगा, वो हो जाएगा आपका ये 4500। ठीक है, चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल क्या है बेटा, अगला सवाल है आपको दे रखा है कि एक सर्किट दे रखा है जिसमें रजिस्टर 3 ओम में जो करंट दे रखा है वो कितना है बेटा, two zero point two five ampere. पूछा है then the voltage of the battery, battery का वोल्टेज कितना है, ये आपको, ये थोड़ा सा ट्रिकी सवाल है, इसमें ज़्यादा कुछ करना नहीं है अपने को, ध्यान से देखना है। आप इस सर्किट को अगर ध्यान से देखोगे तो इसमें बोला है बेटा कि इसमें एक्चुअली में 0.25 एम्पियर का करंट है। कितने का करंट है, 0.25 एम्पियर का करंट है। ठीक है, इसमें, इसमें 0.25 एम्पियर का करंट दे रखा है। अब अगर इसमें 0.25 एम्पियर का करंट दिया है, मैं इस सर्किट को थोड़ा सा इधर ड्रॉ कर लेता हूं, ध्यान से देखो ताकि आपको यहाँ पे एक और रजिस्टर दे रखा है, यहाँ पे एक और रजिस्टर दे रखा है ऐसा कुछ, और यहाँ पे बैटरी लगा रखा है। यहाँ पे भी एक रजिस्टर है आपका और एक रजिस्टर यहाँ पे भी है। So it is 8, 6 ohm, this is 1 ohm, this is 3 ohm and this is 3 ohm and this is how much, 2 ohm and 7 ohm and this is 5 ohm। ठीक है, अब अगर आप ध्यान से देखो कि इसमें बोला है कि अगर 3 ओम में 0.25 एम्पियर का करंट है, तो ध्यान से समझें, मैं कह रहा हूं कि ये 1, 3 और 2 किस में है, सीरीज में है, तो ये कितना हो जाएगा 6, 1, 2 एंड 3 ये सब सीरीज में, तो 6 हो गया। ये 6 और ये 6, आप ध्यान से देखें कि अगर ये कह रहा हूं कि ये पूरा का पूरा कॉम्बिनेशन, जो ये पूरा कॉम्बिनेशन दिख रहा है, ये जो ये पूरा कॉम्बिनेशन दिख रहा है, ये अगर देखें बेटा तो ये कितना आ जाता है, ये 6 ओम का है, ये कितना है 6 ओम का। यानी कि मैं कह सकता हूं कि अगर इसमें टू ज़ीरो पॉइंट टू फाइव एम्पियर का करंट आया तो इसमें भी उतना ही करंट आया होगा। क्यों? क्योंकि भैया यहाँ पे जब करंट आया होगा तो ये दोनों तरफ देखा तो दोनों तरफ इक्वल रेजिस्टेंस था, तो इक्वली डिवाइड हो गया होगा। तो 0.25 इधर, तो 0.25 इधर भी आया होगा। यानी कि यहाँ से करंट कितना निकला होगा, यहाँ से करंट आ गया 0.5 एम्पियर, 0.25 इसमें और 0.25 इसमें। ठीक है, यानी कि यहाँ पे करंट मुझे पता चल गया, पता चल गया। अब थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई करके देखा जाए कि यहाँ पे सिंप्लीफाई करके इसका ये हो गया 6 और ये 6, 6 और 6 पैरेलल में है, यानी कि 3 हो गया, 3 और 5 8 हो गया, 8 और ये 8 फिर से पैरेलल में दिख रहा है। और ध्यान से देखो कि ये 8 इधर, मतलब पूरा की बात कर रहा हूं, ये पूरा, ये पूरा 8 ओम है, कितना है 8 ओम। ये 8 यानी कि अगर इसमें 0.5 एम्पियर का करंट जा रहा था, इसका कि इसमें भी उतना ही जा रहा होगा 0.5 एम्पियर, इसमें भी उतना ही जा रहा होगा करंट 0.5 एम्पियर, यानी कि यहां से 0.5 एम्पियर करंट आया। ठीक है, इसमें आपका 0.5 एम्पियर और इसमें भी चला गया 0.5 एम्पियर, यानी कि यहां से टोटल 1 एम्पियर का करंट निकला होगा। कितना निकला होगा, 1 एम्पियर का करंट निकला होगा। मतलब मुझे समझ में आ गया कि बैटरी से भैया 1 एम्पियर का करंट निकल रहा है। तो अब अगर मैं टोटल रेजिस्टेंस निकाल लूं और यहाँ करंट मुझे पता है कि बैटरी से टोटल करंट कितना आ रहा है, तो क्या मैं पोटेंशियल निकाल सकता हूँ? हाँ, बिल्कुल इजीली निकाल सकता हूँ। ध्यान से देखें, अब आप ध्यान से देखो बेटा, तो ये हो गया 6, 6, 6, 3, 3 और 5, 8, 8, 8, 4, 4 और ये 7 कितना आ जाएगा, 4 और 7 आपका आ जाएगा 11 और 9 20। यानी कि टोटल अगर मैं सर्किट को वापस रीड्रॉ करूं तो सर्किट कुछ ऐसा बन जाएगा।
इसमें करंट आपका वन एम्पियर का आ रहा है और ये आपका ट्वेंटी ओम का रेजिस्टेंस है, ट्वेंटी ओम का रेजिस्टेंस है और ये वी है, तो वी कितना हो जाएगा, वी हो जाएगा ट्वेंटी इंटू वन यानी कि ट्वेंटी वोल्ट। कितना हो जाएगा, ट्वेंटी वोल्ट। ठीक है, इस तरीके से हमने क्विज नंबर फोर को डिस्कस किया। अभी आपको कोई भी डाउट होता है तो आप एक बार इस वीडियो को देखेंगे, ठीक है, आपको समझ में आ जाएगा। एंड uh, मैं आप सबसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आपको जितने भी क्विज आपके सामने आ रहे हैं आप उस क्विज को कीजिए, अच्छे से ईमानदारी से कीजिए और अपने जो टाइम मैनेजमेंट उसको ठीक कीजिए। हर सवाल को लेकर के जो आप टाइम देते हो अपने पेपर में, कई बार अभी भी जैसे अभी भी पेपर हुआ था तो कई बार बच्चों का शिकायत रहता है कि आ, हमारा टाइम मैनेज नहीं हो पाया, किसी एक सब्जेक्ट को हम टाइम ज़्यादा दे दिए, तो वो वाला चीज़ आपका इम्प्रूव हो जाएगा, यानी कि टाइम मैनेजमेंट आपका ठीक हो जाएगा, ठीक है ना। तो आप इस बात का ध्यान रखिए और जब भी कोई जाता है तो आप कोई ज़रूर अटेम्प्ट कीजिए, ठीक है। चलिए, उम्मीद करता हूँ कि आप इसको समझेंगे और इसमें जो भी आपको डाउट आएगा आप इसको देख करके, ठीक है, आगे क्विज नंबर फाइव के सॉल्यूशन के साथ आएंगे। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Thank you.